अतीक काजी का कमेंट था, बीज कहाँ से मिलेगा, एड्रेस बताइए। दुलेश सोरी पूछ रहे थे, सीमेंट टैंक में टेंगरा मछली की पालन कर सकते हैं क्या? उमाशंकर वर्मा, बच्चे कहाँ मिलेंगे? इन सारे कमेंट टेंगरा मछली का जो मेरा पिछला वीडियो था उसके बारे में सारे लोग पूछ रहे थे। दोस्तों स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Fish Farming पर। आज हम गैंची मछली के पालन के संबंध में वीडियो लेकर के आए हैं और उसका भी हम जवाब देने का प्रयास करते हैं जो अतीक काजी, दुलेश सोरी और उमाशंकर वर्मा का कमेंट था। हम तीन कमेंट आज लिए हैं इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। तो हम कहना चाह रहे हैं कि आप अगर टेंगरा मछली का पालन अपने तालाब में करना चाहते हैं, बीज मिलने में आपको परेशानी हो रही है, आप कमेंट करते हैं तो प्लीज़ ये बताएं कि आप कहाँ से रहने वाले हैं, कहाँ पे आपको बीज चाहिए। हम आप पूछते हैं बीज कहाँ मिलेगा बताइए, पता नहीं आप कहाँ से हम आप वो आप लिख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, मुझे कैसे पता। तो आप एड्रेस भी बताएंगे तब जाकर के बीज के बारे में हम जानकारी देंगे। और रह गया जिस मछली के बारे में हम अभी बताने जा रहे हैं, गैची मछली के बारे में, उसके बीज के बारे में भी आप पूछेंगे और टेंगरा बीज के बारे में भी जान लीजिए। ये दो तरह की जो मछली है, इसका अगर बीज नहीं मिलता है, मार्केट में आपको जिंदा टेंगरा मछली या गैची मछली मिल जाती है, वहाँ से हाफ एकड़ का अगर तालाब है आपके पास, एक एक के जी दोनों मछली को ला करके जो टेंगरा मछली का पालन करना चाहते हैं वे एक के जी टेंगरा मछली खरीद करके अपने तालाब में रख दें, अच्छा बड़ा बड़ा जो मिले। और जो गैची मछली का पालन करना चाहते हैं वे अपने तालाब में गैची मछली का बीज के बदले सयानी मछली को रख दें, तालाब में बच्चे दे देंगी। ये छः महीने पर बच्चे देती हैं आपके तालाब में। इसलिए अगर बीज नहीं मिलता है तो ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जिंदा मछली अपने मार्केट से खरीद करके अपने तालाब में रख दें, बीज की आवश्यकता नहीं होगी। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं गैची मछली के बारे में। गैची मछली जिस तरह से टेंगरा मछली का पालन आप करते हैं उस तरह से गैची मछली का भी पालन बगैर खर्च के और आईएमसी के तालाब अगर है तो उसमें भी कर सकते हैं बड़े आराम से। रेट इसका भी जो टेंगरा मछली का एक दो हम कमेंट देखे कि सौ रुपये के जी बिकता है मेरे यहाँ, मेरे यहाँ तो पाँच सौ से कम रेट है ही नहीं। और उसी तरह से गैंची का रेट हज़ार रुपया बारह सौ रुपये के जी तक बिकता है गैंची मछली मेरे यहाँ। हो सकता है किसी किसी साल किसी मछली का अधिकता हो जाने से किसी शहर में किसी क्षेत्र में रेट कम जाता है, लेकिन सामान्यतः टेंगरा मछली और गैंची मछली का रेट बहुत अधिक रहता है। कम उत्पादन हो रहा है इसलिए डिमांड अधिक है, रेट अधिक है। तो पालन करने के लिए हम बता रहे थे कि गैंची मछली आप बिना कोई परेशानी के अपने तालाब में पाल सकते हैं, आईएमसी का के साथ भी पाल सकते हैं। एक चीज़ देखना पड़ेगा आपको कि आपके तालाब में, जिस तालाब में कीचड़ की मात्रा हो, मड हो, उस तालाब में गैंची मछली का पालन करें, अच्छा ग्रोथ होता है मड में। यह मड में रहने वाली मछली है, यानी कीचड़ में रहने वाली मछली है गैंची मछली। और इसके भोजन के विषय में हम बात करते हैं, अब जानकारी देते हैं। तो भोजन की आवश्यकता इसको होती है, आपको गैंची मछली को भी अलग से भोजन की व्यवस्था करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे आपको इच्छा हो तो जो फैक्ट्री मेड फीड होता है छोटे आकार का, उसको लेकर के आप गैंची मछली को खिला सकते हैं। नहीं तो चूंकि यह मड में रहने वाली मछली है, कीचड़ में वहीं से अपना भोजन तलाश करके अच्छा ग्रोथ करती है। कीचड़ से ही यह अपने भोजन को प्राप्त करती है और ग्रोथ अच्छा बढ़ाती है। आप से कहना चाहेंगे कि सिर्फ गैंची मछली का पालन न करें, आप आईएमसी का पालन कर रहे हैं। अगर आपके तालाब में मड है यानी कीचड़ है तो उस तालाब में एक केजी आप गैंची मछली, अगर बीज नहीं मिलता है, इसका सीड आपको उपलब्ध नहीं हो पाता है, तो जो भी आसपास के लोकल मार्केट है, बाज़ार है, वहाँ मछली का बाज़ार है, वहाँ जा कर के आप ज़िंदा खरीद करके लाएंगे और अपने हाफ एकड़ के तालाब में इसको एक के जी को डाल देंगे, या एक एकड़ में भी करना है फिर भी आप एक के जी ही डालेंगे, बहुत सारा अंडा हो जाएगा। साल में दो बार अंडे देती है, बहुत सारा अंडा हो जाएगा, ग्रोथ बहुत ही अच्छा होता है, रेट बहुत अच्छा मिलता है, डिमांड बहुत अच्छा है। तो आईएमसी के साथ आप गैंची मछली का पालन कर के अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जो भी खर्च एक्स्ट्रा खर्च आता है आपको अपने Fish Farming में, वह यह गैंची मछली सारे खर्चों को निकाल देगी, एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा और आईएमसी का जो आप बचत होगा वह शुद्ध बचत होगा, शुद्ध मुनाफा होगा। इसलिए आईएमसी के साथ आप गैंची मछली का पालन करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जो लोग टेंगरा मछली का पालन करना चाहते हैं वह हम टेंगरा मछली के बारे में वीडियो पहले बनाए हुए हैं, उसको देख लेंगे किस तरह से करना है, कितना बीज डालना है। धन्यवाद, छोटी सी जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।